तो हेलो फ्रेंट्स है सौगे था आपका दुबारा हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जो कि आपका अपना अगरिकल्चर श्रून रिकाटमी तो फ्रेंट्स आज हम बात करने वाले हैं अपने नए टॉपिक के ओपर जो कि अपना वर्ल्ड बैंक पिछले लेक्षिन और फ्र मैंने सब अची तरह से एक्स्प्रेंट किया था जो आपको जानकारी इंफोमेशन रहनी चाहिए उसके रिट्ट्स तो चले फ्रेंट्स आज का वीडियो व्ल्ड बैंक पर है तो इसका लेक्षर स्टार्ट करते हैं मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि प्रिवेस तो वीडियो लेक्षर आप देखी रहे होंगे लेकिन उससे प्रिवेस जितने ले वीडियो लेक्षर मैंने अपलोड किये हैं रिजिनल बैंक लिडर बैंक स्कीम किसान क्रेट कार्ड वेगर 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 जितने भी लेक्षर से उसको प्लीज आकर चेक आउट करें ताकि आपका कि फ्रेंड जो आपका इंट्रिनाशनल बैंक और रिकन्स्ट्रक्शन एड डवलप्मेंट यह फूल फॉरम है आई-बी-या-डी से हम प्रवांच करेंगे इसको हम व्ल्ड बैंक कहते हैं ठीक है जो इस्टाबलिश वहा था फ्रेंड नाइंक फॉर्टिफाइव में ठीक ह it is a sister institution other international financial agencies के लिए ठीक है या international monetary fund के लिए मतलब क्या सकते हो कि other states country country को ये loan प्रवाइड करती है financial development में उसको consentancy यानि की advice देने में या other training programs में भी help करती है ताकि उसका development हो सके जो आपका IBRD या World Bank जो आपको इनका मेली एम होता है कि ये poverty को reduce कर सके साथी साथ जो आपका sustainable economic development है इसको promote कर सके मतलब कि इसको पता सके कैसे हम poverty को यानि गरीबी को कम कर सकते हैं साथी साथ हम कैसे किसी भी country का development या economic development financial या GDP जो कहलो वो increase कर सकते हैं ठीक है जो भी उसमे relative member of countries होते हैं India, China, Russia, Brazil वेगर वेगर जितने भी है next point यह है friends कि इसका जो main goal होता है वो loan provide करने का होता है ठीक है और साथी साथ technical assistance भी provide करने का होता है किसी भी project या program जो developing country of the member से लिटेड हो मतलब कि इनका main मुद्दा होता है या technical assistance यानि कि आप कैसे कैसे अपने country में क्या कारणों से या फिर कौन-कौन से ऐसे region से या फिर कह सकते हो कि जहां पर आप पैसे invest कर सकते हो वो एक country को बताती है तूरिजम, development, construction वेगर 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 ये सब technical assistance में आते हैं आपके और providing loan तो आप जानते ही है वो कोई भी हो सकता है किसी project के लिए हो सकता है किसी प्रोजेक्ट के लिए हो सकता है उस developing member country के लिए मतलब कि जो भी member होहाँ पे है जो country को represent कर रहा है उस कह सकते हो आप board में या director जो कह सकते हो meeting में जो अपने representative होते हैं हम obvious हाँ आप है हमारे prime minister वो वहाँ पे भागने जाते हैं उनको पूरा advice दिया जाता है कि कैसे वो double up कर सकते हैं ठीक है technical assistance कह सकते हो जो उनको provide किया जाता है आते हैं next point पे जो financial strength है IBRD का वो generally based है friends जो भी support कह सकते हो ताकत शमता जो भी उसको मिलती है उनके share order से या financial policies से जो की practice किये जाते हैं या adopt किये जाते हैं world bank दौरा ठीक है IBRD या world bank एक ही होता है जो साब जानते हैं मैंने बता रहा तो उपर इसमें साफ साफ यही कहा है first line में कि जो आपका financial strength होता है IBRD का वो इसी वे based होता है कि देखिए जितने भी countries हैं वो सब कुछ ने कुछ पैसा contribute करते है world bank को ठीक है पैसा contribute करने के बाद होता क्या है कि कुछ amount किसी भी member जिसको जरूरत होता है developing के लिए वो कुछ interest पे उठा लेता है उसके वैसा फायदा यह होता है कि कम ब्याज पे उनको loan मिल जाता है साथ यसाथ technical assistance या training जो भी बोल सकते हैं उनको चाहिए होता है वो other countries या उस world bank द्वारा के coordination से मिल जाता है उनको इसमें second point यह लिखा है जो इनका main activity होता है world bank का वो generally से loan प्रवाइट करना होता है main objective loan प्रवाइट करना होता है technical assistance वो बाद में क्यों free फोकट का दिया जाता है हर country को या कह सकते हो members of respective countries को next point पे आते हैं friends इसमें total 189 members होते हैं मतब 189 countries के member होते हैं जिसमें staff जो है 170 countries से जादा होते है मतब क्या सकते हो अगर 170 countries है तो 170 staff नहीं होगा उससे 2 गुना या 3 गुना भी हो सकता है और जो अभी offices होते हैं वो कम से कम 130 locations में है all over the globe 130 locations पे है ठीक है यह जो हमारा friends world blank group है ठीक है यह बहुत ही unique होता है global partnership में क्यूंकि इसमें total 5 institutes एक साथ मिलके काम करते हैं वो आपका IBID है IDA है IFC है MIGAI CSID है ठीक है जो एक साथ मिलकर कुछ sustainable solution यानि कि नहीं ज़्यादा खराब नहीं ज़्यादा अच्छा एक balanced way में solution निकालेगा कोशिश करते हैं ठीक है जिसकी वज़से poverty और building share prospectives के नजरिये से जो भी countries है उसको develop किया जा सके ठीक है तो main बाज़से में बताया है कि गरीबी को खतम करना और country को ज़ादा से ज़ादा develop करना ठीक है वो किसी भी method में हो सकता है किसी भी stream में हो सकता है तो next friends आते हैं इसके functions पे कि functions क्या होते हैं world bank total 4 function में ने बताया है जिसमें से पहला है friends development activities development activities में क्या होता है function इसका यह है कि यह loan प्रोवाइट करता है respective members को respective countries के ठीक है जिसके वैसे क्या होता है कि जो भी development development needs होते हैं fulfill करने के लिए वो countries fulfill कर सकती है जैसे माल लेजिए loan लेने से अगर किसी country का construction या कह सकते हो उनका structure develop हो रहा है उस पर को country का अच्छी बात है ना साथ ही साथ friends वो technical assistance भी प्रोवाइड करता है जैसा मैंने उपर के points में बताया था और कुछ other services भी प्रोवाइड के आयाता है उन members of the country के ठीक है ताकि गरीबी को हटाया सके इनका main motive होता है friends गरीबी हटाना ठीक है ताकि जाए सजादा लोग को education मिलेगा literate रहेंगे साथी साथ अगर उनको unemployment का जो problem है वो अगर face नहीं करना पड़ेगा रोजगारी बढ़ेगी तो अव्यसा बात है कि development activities कुछ काम कर रहा है ठीक है पहला functions तो इसका यह है second point यह है friends providing loan साफ साफ जैसा word साफ समझ पा रहे हैं loan provide करना किसी भी IRDs executive director के सहमती से या world bank के सहमती से और वैसा बात है देखिए आप समझे कि जितने भी हमारे members होते हैं वो पहले decide करते हैं क्योंकि पैसा उनका भी लगा हुआ equally जो contribute करते है world bank को जो सबसे ज़्यादा contribute करता है कह सकते हैं उनका दबदबा जाता है ठीक है उनका power जाता है उस meeting में तो अगर इन सब directors ने हां कर दिया उस particular country को की loan देना चाहिए या नहीं देना चाहिए तो उनको मिलता है या नहीं मिलता है situation depend करता है उन executive directors पे ठीक है loan providing को छोड़के friends ये क्या करता है न कुछ special circumstances में कुछ special situations कहलो conditions कहलो जैसे कि अगर माल लिजए कि कुछ natural committees आ गई उस particular country में ठीक है तो loan provide करने के बाद क्या होता है कि जो भी world bank है वो financial analyst या economist या other specialist को provide करती है ठीक है उस particular country के लिए ताकि जो भी problems, damage face किये है उस country में उसको recover किया जा सके जल्दी जल्दी समझ रहो न मेरे बात मतलब कि ये सिफ loan provide नहीं करती है अगर कोई natural committees आ जाते है तो बाड़ा गया ठीक है बारी जाता हो गई ठीक है अर्थ कोई का गया ठीक है सब कोई contribute करता है इसमें चलते हैं फ्रेंट्स थार्ड फंक्शन पर जो कि अपना consultancy इसका मतलब होता है advice simply मतलब advice ये फ्रेंट्स क्या करती है वर्ल्ड बैंक क्या करती है advice provide करती है हर country को equally कि कैसे वो किस state में किस reason में अपने country के वो development कर सकते है जिसके वैसे क्या होगा कि उनका productive quality या कैसा तो product जो भी use कर रहा है other countries वो अच्छा होगा tourism बढ़ेगा वगरा वगरा functions होंगे अब obvious बात है friends जितने ज़्यादा borrowers होंगे उतना ज़्यादा income होगा उस country का ठीक है साथ सी साथ जो भी ज्यान knowledge transfer किया जाता है एक country से दूसरे country तो हला तो वो भी हो पाए ये भी function है एक world bank का third fourth point पर आते है friend research and training जो भी friend research या कह सकते हो training किसी भी respective member of the country किया जाता है तो world bank दूसरे country इसको भी offer करती है ठीक है कि उस program project से related जो भी research या training कर रही है मैं example समझाता हूँ अच्छी तरह समझ में आएगा माली जी आज के समय में अमेरिका को एक nuclear bomb test करता है ठीक है आप ये जो भी knowledge है या training है जो अमेरिका के पास है वो चाहे तो और country से साजा कर सकता है ठीक है depend upon उसका बाकी country से तालुकात रिस्ते कैसे है ठीक है तो एक तरह से कह सकते हो कि world bank इसमें help करता है पैसे तो प्रवाइब करता है करता है साथी knowledge training जो चाहिए होती है other countries को उसको भी provide करने का काम करता है world bank तो यही है friends research and training में आज तक के लिए इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो please like का button hit कर दिये साथी साथ comment box में जरूर लिखे है कि आपको यह वीडियो lecture कैसा लगा और notes के लिए telegram group 5 तो मैं आज का class यही end up करता हूँ मिलते है अपने next lecture वीडियो में तब तक के लिए आटा बाई बाई